हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रभा हंस है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं how to qualify UGC NET with law subject. तो सबसे पहली बात, law के बारे में जब हम बात करते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ हमारे मेजर लॉज क्या होते हैं जिन पर हमें वर्क करना रहता है। यानी कि जो पूरा जो ugc net का सिलेबस होता है उसका मैं फिफ्टी परसेंट बात करूँ तो एग्जाम्पल ले लीजिए हमारा ज्यूरिस्प्रूडेंस, ठीक है। और जब हम इसकी बात करते हैं इसका मतलब क्या होता है कि law को कैसे पढ़ना होता है, कि law है क्या, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसको, राइट, क्या इसका यूज़ है हमारी लाइफ में। जैसे कि अगर मैं बात करूँ एक ह्यूमन के लिए, अगर मैं बात करूँ सोशल रिलेशंस के लिए, तो उस सब में law का क्या यूज़ है, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं जैसे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, फिर हमारा हो गया आईपीसीज जो होती हैं, ठीक है। तो ये कई सारी चीज़ें जो होती है बेसिक law जो पूरा कवर करके चलती है, जिसमें से हमारा फिफ्टी परसेंट पूरा आता है ugc net, ठीक है। तो जैसे कि मैं बात करती हूँ अगर आपको स्ट्रेटेजी की, तो सबसे पहली बात है आपको टेन यूनिट्स होती हैं, सिलेबस जो रहता है आपको उसको अच्छे से गो थ्रू हो जाना है कि भाई आपको पता चले कि भाई law में ugc net की क्या मांग है, कहाँ पे फोकस करना है। वैसे तो देखो चीज़ें पूरी इलेबोरेट होकर के आती हैं, लेकिन उस इलेबोरेशन में भी आपको क्या इंपॉर्टेंट फोकस करना है, ठीक है। तो उस सबको जब हम स्टडी करते हैं तो वो आगे जब आप इसकी प्रिपरेशन करोगे तो उसमें आपको पता चलता जाता है, ठीक है। तो दस यूनिट्स आपको अच्छे से कर लेनी है। फिर नेक्स्ट बात आती है हमारे प्रीवियस ईयर पेपर्स। तो प्रीवियस ईयर पेपर्स को जैसे कि क्या होता है कि भाई जब बच्चा नया नया एडमिशन लेता है उसको क्या लगता है कि जब मैं previous year question paper solve करूंगा, मैंने कुछ पढ़ा लिखा है नहीं, तो उसको क्या हो जाती है, नेगेटिविटी आ जाती है जब वो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जाता है। लेकिन क्या होता है ना कि भाई अब नेगेटिविटी आना जायज़ बात है, तो जब हमको पता है नेगेटिविटी आनी है तो उससे डरना क्यों है। आपको दो तीन क्वेश्चन लगाना शुरू करोगे तब जाकर के आपको पता चलेगा कि हाँ भाई जो मैं मास्टर से पढ़कर आया था वो कितना डिफरेंट है इस ugc net की पढ़ाई से, ठीक है। तो आपको फोकस करना होगा अपने ugc net के अकॉर्डिंग ही। तो इसलिए आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स यानी कि क्वेश्चंस उठा करके थोड़ी से पढ़ने होंगे, कोशिश थोड़ी सी करनी होगी जिससे कि आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं नोट्स। तो देखिए अगर आप कोचिंग जाते हो तो वहाँ पे आपको नोट्स मिलते हैं, आपको बुक्स भी हमारी बहुत सारी आती हैं लॉज के ऊपर, आप उनको स्टडी कर सकते हो जो बेसिक पूरा हमारा ugc net के अकॉर्डिंग आती हैं। लेकिन पहली बात ये है कि आप कोई भी बुक उठा बुक उठा लीजिए, आप कोई भी कोचिंग के नोट्स उठा लीजिए, अब बच्चे को समझ में वो चीज़ आती है जो ईजीली उसकी लैंग्वेज में लिखी हुई होती है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको हमेशा इसी चीज़ के बारे में बोलती हूँ कि भाई नोट्स बनाइए तो अपने हैंड रिटन नोट्स बनाइए, आप रेफरेंस ज़रूर लीजिए, आप कोचिंग के रेफरेंस में नहीं चल सकते हैं, आप अच्छे अच्छे हमारे राइटर्स हैं, पब्लिशर हैं, उनको आप लेके चल सकते हैं, लेकिन अपने खुद से ही नोट्स बनाइए, वही आपके पूरी ज़िंदगी भर, पूरी लाइफ टाइम आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें जो है हमारी सिलेबस, हमारा previous year question papers and आपके नोट्स, इन तीनों चीज़ों पर अगर आपने अपनी कमांड बना ली, ठीक है, आप स्टार्टिंग से जैसे ही आप शुरुआत करते हो प्रिपरेशन की, तो ये तीन चीज़ें अगर आपने फोकस कर ली तो आपको कोई भी नहीं रोक सकता है ugc net qualify करने से with JRF. Okay, so thank you so much.